नमस्कार जैन साथियों, आज मैं आपको बताऊंगा कि जब आप एटीएम पे आप पैसे निकलाने जाते हो और उस दौरान आपके साथ कई बार ऐसी घटनाएं देखने को मिलती है कि आप पैसे निकला रहे हैं, आपने यूपीआई पिन, अपने जो भी पिन होते हैं एटीएम के वो एंटर किए, आपके पास डेबिट का मैसेज रिसीव होता है मगर आपका पैसा आपको रिसीव नहीं हो पाता, यानी कि एटीएम मशीन की तकनीकी समस्या मान लो या कोई ऐसा इश्यू आता है जिसके कारण आपका पैसा आपको नहीं मिल पाता है और उस स्थिति में आप घबरा जाते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए या मैं क्या करूं कि मुझे मेरा पैसा मिल सके या मुझे मेरा पैसा कैसे रिटर्न मिलेगा। अगर ये सवाल आपके मन में आता है तो आज के वीडियो में मैं आपको पूरा तरीका बताऊंगा कि किस तरीके का उपयोग करके आप अपना पैसा आसानी से पाँच से सात दिन में रिटर्न रिफंड ले सकते हैं। पूरा का पूरा मैं प्रोसीजर बताऊंगा आपको क्या करना चाहिए। आपको बिल्कुल भी अगर आपके साथ इस प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो आपको सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है, आपको बिल्कुल भी घबराना नहीं है। आपको सबसे इंपॉर्टेंट जो जानकारी है, आपको क्या करना है, सबसे पहले एटीएम मशीन के जो पैसे निकालने वाली ट्रे होती है वहाँ पे चेक कीजिए कि वहाँ पे कोई क्लोन या ऐसे कोई आइटम इंस्ट्रूमेंट नहीं लगा रखा जिसे आपका पैसा उसमें अटक गया हो। सबसे पहले थोड़ा बहुत ध्यान करें, क्योंकि आजकल साइबर स्कैमर्स द्वारा जो एटीएम चेंज करने वाली गैंग होती है या जो एटीएम वाले स्कैमर होते हैं उनके द्वारा वहाँ ट्रे लगा दी जाती है। आप जैसे ही अपना एटीएम डालते हैं, वापिस आप जैसे एटीएम डाल के अपना पिन एंटर करते हैं, पैसे निकालते हैं, तो वो पैसे क्या करते हैं उस ट्रे में अटक जाते हैं, बाहर नहीं आ पाते। तो आप पहले तो वो चेक करें, कंफर्मेशन करें कि आपका पैसा नहीं अटका है, आपका पैसा रियल में डेबिट हुआ लेकिन आपको रिसीव नहीं हुआ। तो उस स्थिति में आपको क्या करना है, एक तो आपके जो एटीएम की पे स्लिप थी उसको आपको निकाल के अपने सावधानीपूर्वक अपने पास रखना है और जो डेबिट का मैसेज आया उसको अपने पास संभाल के रखना है। फिर आप क्या करो, आप लोग अपनी जो ब्रांच है उस पे जाके इसकी शिकायत दर्ज करवाएं, यानी कि ब्रांच मैनेजर के पास इस संबंध में आप अपनी जो रिपोर्ट है या उससे निवेदन करें कि सर मैंने ATM से पैसे निकाल रहा था, मेरे पैसे निकले नहीं और मेरे पास डेबिट का मैसेज आ गया। और ये भी सबसे बड़ी बात, आप इंश्योर करें कि जो आपने पैसे का डेबिट का मैसेज आया वो आपके अकाउंट से डेबिट हुआ या नहीं हुआ, उसके लिए आप बैंक स्टेटमेंट निकलवा के चेक कर सकते हैं। अगर हुआ है तो आपको बैंक मैनेजर के पास शिकायत दर्ज कराना। शिकायत दर्ज कराने का ये फायदा होगा कि आपका पैसा बैंक द्वारा जांच करने के बाद पाँच से सात दिन के बाद आपको वापस जांच पूरी होने के बाद वास्तविकता पाए जाने पर आपका पैसा रिटर्न कर दिया जाएगा। हाँ, अगर बैंक द्वारा इसमें किसी प्रकार की देरानी की जाती है या आपको परेशान किया जाता है तो बैंक पर आरबीआई की जो गाइडलाइन है उसके अकॉर्डिंग पर डे सात सौ रुपये का जुर्माना लगाने का प्रावधान भी है। यानी कि ध्यान रखें, अगर पाँच से सात दिन के अंदर आपका पैसा आपको रिफंड नहीं किया जाता है, आपको रिटर्न नहीं किया जाता है, तो आप बैंक के खिलाफ आरबीआई की जो हेल्पलाइन नंबर है उस पर या आप कंज्यूमर कोर्ट में, जो कंज्यूमर कोर्ट के शिकायत अधिकारी उनके पास अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। शिकायत दर्ज कराने का मतलब ये है कि उनके द्वारा संज्ञान में लिया जाकर आपका पैसा रिटर्न करवा दिया जाएगा। और अगर फिर भी आपका पैसा रिटर्न नहीं होता है तो इसकी शिकायत आप आरबीआई की जो गाइडलाइन है, आरबीआई के जो नंबर है या आरबीआई की पोर्टल मेल आईडी है।